एवरीवन, मेरा नाम मोनिका है और मैं ielts9 Hindi से हूँ। और यहाँ इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे किसी Table Chart को जो राइटिंग ielts writing task 1 में जो Table Chart होता है उसको कैसे सॉल्व करना है। और ये डिफ़िकल्ट Table Chart आया था कि कैसे टोटल को इसके साथ कंपैरिजन करना है। एंड ये जो था फर्स्ट जून 2024 को ielts exam जो इंडिया में है तो वहाँ ये टास्क 1 का क्वेश्चन आया था। तो इसको करते हैं, अभी शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको एनालाइजिंग स्किल्स भी सिखाने वाली हूँ कि टेबल को कैसे एनालाइज करना है, इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताऊंगी आपको एंड पूरा introduction, overall and body details paragraph साथ साथ में हम लोग लिखेंगे, ठीक है। अब आप सोच रहे होगे कि ये मैंने ये क्या लिखा है पेंसिल से, अभी सब बता देती हूँ आपको। सबसे पहले पढ़ते हैं questions. The following table shows the number of people from 5 European nations living in each other countries in 2011. ये टेबल शो करता है कि number of people 5 European countries से वो दूसरे एक दूसरे के कंट्री में रहते हैं, तो उसके बारे में बताया है, ठीक है। सो तो अब देख लेते हैं इसका टेबल का टॉपिक क्या बोलता है। टेबल का जो हेडिंग है number of people living in each countries. तो यहाँ से जो नंबर ऑफ पीपल जो है ये लिविंग इन ईच कंट्री है, यहाँ पे है वेयर they live, कहाँ पे रहते हैं। ये कंट्री है, इनके जो हैं ये इनके जो रेजिडेंट्स हैं वो यहाँ इन कंट्रीज़ में रहते हैं। और ये टोटल भी दिया है, नीचे भी टोटल दिया है, तो हमें तो पूरा चीज़ को ध्यान में रखते हुए इसको एनालाइज करना। सबसे पहले हम टोटल को एनालाइज कर लेते हैं। देखो ये 10 लैक्स में है, ये 11 लाख में है, 196 है, ये 860, तो टोटल इतना है, ठीक है। तो अब ये सबसे मैक्सिमम मेरे को ये लग रहा है ये जर्मनी नंबर 1 पे है, ठीक है। जब हम एनालाइज करते हैं, जब हम प्लानिंग करते हैं टास्क 1 की लिखने से पहले, तो हमें पहले ये निशान लगा लेते हैं कौन नंबर 1 पे चल रहा है, कौन नंबर 2 पे। नंबर 1 ये है, नंबर 2 पे ब्रिटिश आ गया, ठीक है, और नंबर 3 पे मेरा ये, ये आ गया स्पेन कंट्री। अब देखते हैं कंट्री वाइज, तो जो ब्रिटिशर्स हैं सबसे ज़्यादा कहाँ रहते हैं? सबसे ज़्यादा ब्रिटिशर्स देखो यहाँ रहते हैं, स्पेनिश, स्पेन कंट्री में, ठीक है। एंड उसके बाद जर्मनी वाले जो लोग हैं वो सबसे ज़्यादा कहाँ रहते हैं? टोटल तो यही है, जर्मनी वाले सबसे ज़्यादा ब्रिटेन में रहना पसंद करते हैं। फिर इटली वाले जो हैं सबसे ज़्यादा जो हैं वो जर्मनी में रहना पसंद करते हैं, ठीक है। फिर पोलिश कंट्री के पोलैंड वाले जो हैं वो सबसे ज़्यादा ब्रिटेन में रहना पसंद कर रहे हैं। स्पेनिश वाले जो हैं सबसे ज़्यादा जर्मनी में रहना पसंद करते हैं। तो ये जब हम इसको लिखेंगे, मैंने यहाँ देखो नंबर 1 डाल दिया है ब्रिटिश के अकॉर्डिंगली एंड ये जर्मनी जो है, जर्मनी वाला जो है वो सबसे ज़्यादा कहाँ रह रहा है, इटली में रहता है, ठीक है। और इटालियन वाले जो हैं सबसे ज़्यादा कहाँ रह रहे हैं, ये ट्वेंटी नाइन थाउजेंड है, ये सबसे ज़्यादा पोलिश में रह रहे हैं, ये देखो। और पोलिश वाले सबसे ज़्यादा कहाँ रह रहे हैं, जर्मनी में रहते हैं। और स्पेनिश, हमें कंट्री के अकॉर्डिंगली देखना है कि इस कंट्री के लोग किस कंट्री में सबसे ज़्यादा रहते हैं। कैसे मर्जी कर लो आप, चाहे यहाँ से पढ़ो चाहे वहाँ से पढ़ो। तो स्पेनिश वाले सबसे ज़्यादा कहाँ, ये नंबर वन पे ब्रिटेन में रहता है। ये मैंने अब टेबल को एनालाइज कर लिया, मैंने अपनी ये मार्किंग कर ली। मैक्सिमम वाला जो है, जो था जिनके लोग ज़्यादा रहते हैं, मैक्सिमम ये है जर्मनी के लोग, ठीक है। अब हम एनालाइज, हमने एनालाइज करते हुए किसी भी writing task 1 को सबसे पहले टेबल को पढ़ना है, उसका एनालाइज करना जो हमने अभी किया, फिर देखना हाईएस्ट लोअर जो हम कर चुके हैं, फिर उसके ट्रेंड्स देखने हैं, पैटर्न्स देखने हैं जो कि इसमें ज़्यादा नहीं है, more than lower than words use करने हैं आपको। नेशन की जगह हम कंट्रीज़ लिखेंगे, यूरोपियन नेशंस लिखेंगे या यूरोप के रीजन्स लिखेंगे। पॉपुलेशन जो है, नंबर ऑफ पीपल जो बोला है उसकी जगह पे हम population, masses, populace, resident, citizens ये सब लिख सकते हैं। एंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट आप समझो पहले, सबसे पहले 150 मिनिमम वर्ड्स की रिक्वायरमेंट होती ही होती है। ऐसा नहीं है जो कहते हैं 100 वर्ड्स या 140 वर्ड्स में, अरे जब जो रिक्वायरमेंट उन्होंने दी है तो अब लिख लो ना, क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन हम जो अच्छी राइटिंग जो लिखेगा, अच्छी राइटिंग से मतलब जो अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता है इंग्लिश इनको देखकर, उसको तो 170 180 वर्ड्स बन जाते हैं इजीली, तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। 20 मिनट्स भाई इसको दो, इनिशियल प्रैक्टिस के लिए 20 मिनट्स दो, लेकिन बाद में अच्छी प्रैक्टिस होती है तो कोई 16-17 मिनट्स में इसको फिनिश कर लेता है। बट ये नहीं कि आप पाँच, चार पाँच मिनट में इसको ख़त्म करके आगे चलोगे, नहीं, आपको थोड़ा इस, इसको अच्छे से टाइम देना होगा। 4 पैराग्राफ बनेंगे, बनाओ भाई, 5 भी बनेंगे, 6 भी बनेंगे। मेन सबसे पहला होगा इंट्रोडक्शन, फिर overall paragraph. Overall indirectly if you think कि, मन में सोचो कि ओवरऑल मतलब ऊपर से हम देख के हमें क्या मैक्सिमम दिखता है, क्या मिनिमम दिखता है। ओवरऑल मतलब अगर हम कंक्लूजन टाइप कहते हो ना तो वो चीज़ होती है कंक्लूजन, लेकिन कंक्लूजन वर्ड नहीं लिखना है। तो बॉडी डिटेल पैराग्राफ्स तो जितनी कैटेगरीज हैं उतने ही आप बॉडी डिटेल पैराग्राफ बना सकते हो। चलो अभी शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन। अब ये देखो इंट्रोडक्शन, ठीक है। इंट्रोडक्शन में देखो question statement says the following table shows, हमने क्या लिखा, द गिवन Table Chart, हमने Table Chart भी लगा दिया, ग्राफ भी लगा सकते हो। The given Table Chart illustrates, instead of shows हमने इलस्ट्रेट लगा दिया, और आप कंपेयर भी लिख सकते हो। तो मैंने लिखा the given Table Chart illustrates भी लिख सकते हो और कंपेयर्स यानी कुछ कुछ भी लिख सकते हो, और विच से भी शुरू कर सकते हो। Given Table Chart which illustrates the number of citizens from 5 different nations. देखो 5 डिफरेंट यूरोपियन नेशंस लिख दिया। अब यहाँ पे आप ब्रैकेट में इन कंट्रीज़ के नाम भी लिख सकते हो अगर वर्ड्स बढ़ाने हैं तो, ठीक है। Who prefer to live in each, who किसके लिए लगाया, ये जो सिटीजन्स दूसरे कंट्रीज के लोग हैं ना उनके लिए। Who prefer to live in each nations In the year 2011, मतलब कि ये साफ है कि ये पास्ट में है। The statistical data is represented और कैलिब्रेटेड, एक कोई एक वर्ड जिसकी स्पेलिंग लर्न होती हो, ये इसकी लर्न हो रही है तो इसी को लिखो। इन फिगर्स, देखो यहाँ कोई परसेंटेज तो दी नहीं, लेकिन फिगर्स तो है ना, मैथमेटिकल फिगर्स, तो इसीलिए हम फिगर्स लिख दिया। अब ओवरऑल पैराग्राफ को कैसे लिखना है अभी देखो। ओवरऑल पैराग्राफ में क्या बताया था मैंने कि आपको मैक्सिमम, मिनिमम और कोई स्ट्राइकिंग पॉइंट हो तो वो बताओ प्लीज़, उनका कुछ ट्रेंड बताओ, ठीक है। तो मैंने क्या लिखा, ओवरऑल फ्रॉम द ट्रेंड्स। मैं ज़्यादातर ये लिखवाती हूँ, overall it can be seen from the graph और चार्ट, ऐसे लिखवाते हैं दैट, वो भी चलेगा ये भी चलेगा। Overall from the trends the total population of residents living in each others country was highest from the highest from Germany. हम टोटल के बारे में बात कर रहे हैं। Whereas opposite pattern was followed by Polish citizens which were least. No, which was ही होगा यहाँ पे, क्योंकि अपोजिट पैटर्न ये इस चीज़ के बारे में बात आ रही है, which was least. Okay, so ये हमने छोटी सी बात बता दी ओवरऑल के लिए। अब हम चलेंगे सबसे पहले किसके बारे में लिखेंगे, देखो अभी चार्ट में आ जाओ, अभी आप चार्ट को लेके ही लिखेंगे ना, ऐसा तो है नहीं कि ऐसे ही लिख देंगे। अब हमने जर्मनी की और इसकी बात हमने कर दी थी ओवरऑल पैराग्राफ में, ठीक है। तो जर्मनी और पोलिश का कंपैरिजन हम लास्ट पैराग्राफ में कर देंगे। अब हम लिखेंगे ब्रिटिश से शुरू हो जाएंगे, क्योंकि ये सेकंड नंबर पे है, वन नंबर पे ये है, सेकंड पे ये है, थर्ड पे स्पेन था। तो हम ब्रिटेन की बात करेंगे, स्पेन की बात करेंगे, स्पेन की, और उसके बाद फिर इटली एंड फिर पॉलिश एंड जर्मनी को एक ही पैराग्राफ में कंपैरिजन कर देंगे। तो ब्रिटेन के सबसे ज़्यादा लोग कहाँ रहते हैं, पोलिश, पोलैंड में, और टोटल इतने हैं। देखो मैंने कैसे लिखा है, Analyzing the table from the first country which is Britain, uh, the British people had the second largest population in other European uh, nations compared to other nations. Uh, uh, Britishers had second largest ना, क्योंकि टोटल में मैंने आपको दिखाया था ना, ये देखो टोटल में सेकंड है ये, ठीक है। तो उसके बाद फिर क्या बोल रहा है, compare to other nations the Britishers had more population in Polish, in sorry Polish, this is Poland, Pol, Polish जो पीपल होते हैं ना वो पोलैंड में ही रहते हैं। तो फिर five lakh fifty thousand and total persons living outside British which were इतना, जो पोलिश पोलैंड कंट्री में इतने रह रहे हैं, and total person living outside जो है टोटल पर्सनस जो इतना है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप लिख सकते हो, ये लाइन मैंने ऐसे ही बना दी। तो अगर आप यहाँ लिख देते हो ना second largest population with one lakh ten lakh thirty seven thousand in other European nation, बल्कि यहीं पे लिखना था, ये मैंने एक्स्ट्रा जोड़, एक्स्ट्रा हो गई लाइन, कोई बात नहीं, हमने यहाँ लिख दी तो एक्स्ट्रा बना दी तो कोई बात नहीं। अब डेटा स्पेन के बारे में, taking data from Spain, Spain, Spanish were the third highest masses in other European regions out of total eight lakh sixty one thousand Spanish outside. They had been living maximum in Britain with this and least with Polish. देखो मैंने ब्रिटेन, स्पेन के बारे में आपको बताया क्या कि मैक्सिमम इतना है पॉपुलेशन बाहर है उनकी, और नंबर वन जो है इनके किस कंट्री में रहते हैं, ब्रिटेन में, और मिनिमम जो है वो पोलिश पोलैंड में रहते हैं, ठीक है। तो ये मैंने पोलिश लिख दिया, सॉरी ये पोलैंड है, मैंने गलत क्यों लिखा हर जगह पे। अब हम बात करते हैं इटालियन पीपल की। In contrast the fourth ranked population settled outside the country were Italians, total इतना बाहर थे वो लोग, and compare to other nations who had the maximum population in Poland, ठीक है। ये देखो इटालियन पीपल की बात देखो, ये है इटालियन मेरा, ठीक है, और इनका इतने पॉपुलेशन बाहर है और मैक्सिमम ये पोलैंड में रहते हैं, और मिनिमम जो है, बस मैंने मैक्सिमम का ही लिखा है, maximum population living in Poland with bracket में डालो कितना, one lakh, one lakh six thousand, ये मैं भूल गई थी लिखना, देखो अपनी मिस्टेक्स खुद मिलती हैं, ठीक है। अब हम कंपेयर करेंगे जर्मनी एंड पोलिश के बारे में। लो जी, अब ये लास्ट पैराग्राफ बहुत इजी है इसको लिखना, अगर आप लिखो the maximum number of population living outside Germany which had total eleven lakh ninety eight thousand in two thousand eleven and more population stayed in Italy. In Germany वालों की मोस्ट पॉपुलेशन वो इटली में स्टेड करती है, ये मैंने ब्रैकेट में लिखा। Whilst the minimum population from Poland stayed outside which was lowest 6,000 only and they had the largest people in Germany with 4,400. ये हमने पूरा का पूरा कंपेयर किया अपना टास्क वन।